स्री राम एवं स्री कृष्ण द्वादसी वुरत्त दुर्वासाजी कहते हैं इस प्रकार जेस्टमाज के सुखलबक्स में स्री राम द्वादसी वुरत्त होता है मनश्य को चाहिए कि वह संकल करके विधी के साथ विधी प्रकार के पवित्र पुस्पों से परमणात्म की पुझाकरे ओम रामा भी रामाय नमह कहकर वस्री भगवान के दोनों चर्णों की ओम त्रिविक्रमाय नमह कहकर कटितन देश की ओम दृत विश्वास दृत विश्वाय नमह कहकर उसके उदर की ओम समवत सराय नमह से रदे की ओम समवत सकाय नमह से कंट की ओम सरवास प्रदारिने नमह से भुजाओं की ओम पांच जन्याय नमसे संकित दा ओम सुदर्शन चक्राय नमसे चक्रकी ओम ओम सास्त्र सीर से नमसे भगवान के सीर प्रदेश की भुजा करे इस प्रकार विधीवत पूजा करके पुरवक्त विधीद्वारा एक कलस ताबित कर उसे कलस से वस्त्र से सवाला पुप्रती प्रातक्काल उन प्रतिमाओं को ब्रामनों को दे दे पहले पुत्र ना ओने पर वहाराज महराज दसरत ने भी पुत्र की कामना से वसिष्ट जी की बड़ी आराधना कर जब पुत्रोज पत्ति का उपाई भूचा तो मुनियों ने उने यही विदान बता इस वुरत के रहिष्ट को जानकर राजा दस्रत ने उसका अनुस्तान किया जिसके भला स्वरुप स्वयम वगवान स्रीहरी महान सक्तिसाली रूप राम रूप में उनके पुत्र हुए महमुनी उस समय सनातन स्रीहरी ने अपने को राम लक्समनादी चार रूपों में अवधी समाप्त हो जाने पर वह पुना रचलोक में आता है यहां आने पर वह सो यग्य करने वाला राजा होता है जो इस वुरत को निसकाम भाव से करता है उस पुरुषके समस्ता पापना समाप्त हो जाते हैं साथ ही ही उसे अगवान स्रीहरी का केवल्य पद भी प्राप हो जाता है जो स्वच्छ एवं सनातन है दुर्वासाजी कहते है इस प्रकार आसाड मास के जुकलपक्स में स्रीकृष्ण द्वादसी वृत होता है वृति को चाहिए कि संकल्प करके उसके साथ ओम चक्र पाणिये नमा ओम भूतये नमा ओम पंच जन्या नमा ओम प्रकार अग्रभाग में वा पुर्ववत कल स्ताबित कर उसे वस्तर से आच्छा दित कर दे फिर उसके उपर सनातन स्री हरी के चतुर्वी रूप में आउतरी तस्वर्ण निरमित्रिकृष्ण के प्रतिमा स्ताबित करे फिर चंदनेवं भुस्पादी से उसकी विदिवत विदिवत पुजा करे तदनंदर पुर्व की बातिवा प्रतिमा वेधी पाठी ब्रामनों को दान कर दे इस प्रकार नियम के साथ वुरत करने वाले को जोब पुण्य प्राप्त होता है उससुनो यदिवंस में वासुदेव नामक एक वेश्ट कुसल पुरुस हुआ है उनकी पत्नी का नाम देव की था पती की पती के साथ ही साथ सभी वुरतों का अनुस्टान करती थी साथ ही वे प्रवपाति वुरत दर्म का पूर्ण रुप से पालन करती थी परम तुश साधवी को वेधुत्र न था बहुत समय व्यतित हो जाने पर एक बार स्री नारज जी वासुदेव जी की घर्प आये उन्होंने वक्ति पुरोग मुनिकी पुजा की फिर नारण जी ने कहा वसुदेव मैं यह देवताओं से संबंद एक कारिय बताता हूं उसे सुनो अनग मैंने स्वयम देखा है देवताओं की सभा में जाकर पृत्वी ने कहा है देवताओं अ असमर्थ हो गई हूं तर दुर्जन दल बांध कर मुझे दुख दे रहे हैं अथा आप लोग उसका सहर करें इस प्रकार पृत्वी ने कहने पर उन देवताओं ने भगवान नारेन का ध्यान किया ध्यान करते ही भगवान श्रीयरी ने उसके सामने प्रकट होकर कहा देवत हूं इसमें कोई संसे नहीं है मैं मनुष्य के रूप में मर्द्य मच्य लोग में जाओंगा किन्तु जो तो ब्रत्य लोग में जाओंगा, किन्तु जो स्त्री अपने पती के साथ आसार मास के सुकलफ वक्स में द्वादसी का अनुस्तान करेगी, मैं उनकी उसी के गर्व में निवास करूँगा, भगवान स्रीयर के ऐसा कहने पर देवताओ तो अपने स्तान पर चले गए, पर मैं नरट जी यहां आ गया हूं, मेरे आने का विशेश कारण यह है कि आपकी कोई संतान मरलब जीवित नहीं है, अथा आपको यह बतला दू, द्वादसी वरत के करने से वासुदेव जी को स्रिगृष्टन जैसे बुत्र की प्राप्ती हुई, साथी उन यदूसरेश्ट को व सिद्या, 45-46, फिनिश, बुद्ध द्वादसी वरत्त दुर्वासाजी कहते है मुने माक्स, रावन मास के सगलवक्स में द्वाद, एका दसी के दिन बुद्ध वरत्त करने का विदान है, पूर्व कथित विदी के अनुसार चंदन एवं फोलादी से वगवान स्रियरी की पूजा करनी चाहिए, ओम दामोद्राय नमा ओम, कहरिकेसाय नमा ओम, सनातनाय नमा ओम, स्रीवत्च दारिने नमा ओम, चक्रपानी नमा ओम, हरये नमा ओम, मंजुकेसाय नमा, तदा ओम, बद्राय नमा, इन मंत्रों के द्वारा क्रमसा वगवान बुद्ध रुप, स्री स्रियरी के चरण कटीब वाग उदर चाती भुजाय कंठ सीर्यवं सिखा की क्रमस अर्चना करनी चाहिए इस प्रकार सम्यक रिती से पूजा कर पहले के ही समान कलस्तापित करे और दो वस्त्रों से उसे आच्छा दित कर उसके उपर संपुर्ण संसार को अपने उदर में धार पहले जैसे ही वेद और वेदां के पारागा में ब्रामन को वा पृतिमा दे दे मुने ये विदी श्रावनमास की एकादसी बुरत की कही गई है इस प्रकार नियम के साथ यदी बुरत किया जाए तो उसका जो प्रभाव होता है वा कहना कहता हु सुनों राचिन समय की बात सतीयुग में रूग नाम से प्रसिद्ध एक प्रतापी नरेष्टे जिने आखिट मलब सिकार का बड़ा सौक्ता अतह प्राया हुए गान वरों में कुमते रहते थे एक समय की बाते वे गोड़े पर चड़कर किसी वनमा बहुत दूर चले गए जहां सी वाग साथी सर्पो और डाको का निवास तान था राजा नरुग के पास इस समय अन्य कोई सहायक भी नहीं था वे गोड़े को खोल कर एक रुक्स के नीचे स्रम से ठक कर सो गए इतने में ही रात हो गई और चोदा वज्जार व्यागरो का एक दल मुरुगो को मारने के विचार से वहां आ गया व्यागरो ने देखा राजा सोये हैं उसका सरी सोने और रत्नों से सुसोभी थे लक्समी उसके अंगं की सोबा बढ़ा रही है अतवे सभी अधिक तुरंत अपने सरदार के पास गए और उसे उसकी सुचनादी सुवर्णा और रत्नों के लोब में पढ़कर वह सरदार भी राजा नुरुप को मारने के लिए उद्धत हो गया और वे व्यागरा आत्मे तलवार लेकर उन सोये होई राजा के पास पहुँच गये वे उने पकड़ना ही चाहते थे कि राजा ने सरीर से सहता सहसा चंदन माल्यादी से अविभुसित एक स्त्री प्रकट हो गई उसने चक्र उठा कर सभी व्यागरों तेता मलेच्चों को माडाला उन्सका व्याग उसका वदकरवा देवी उसिक्षण पुना राजा नुरुप के सरीर में समा गई इतने में राजा भी जग गए और देखा कि मलेच्च नस्त हो गए और देवी सरीर में प्रविष्ट हो गई है प्रविष्ट हो रही है अब राजा कोड़े पर सवार होकर वामदेव जी के आस्तरम पर गए और उन्हों ने भक्ति पूर्वा कुछा भगवन ये इस त्री कौन थी और था मैं वे मरे हुए व्यागरक कौन थे आप मुझे पर प्रसंद होकर इस आस्चरी जन गटना का रज से बताने की गुर्बाकी जी ये देव वामदेव जी बले राजन इसके पूरो जन्म में तुम्हारा जन्म हुआ था उस समय ब्राह्मनों के मुक्से तुमने स्रामनमास के सुकलब पक्स की एकादस द्वादसी वुरत के अनुस्तान की बात सुनी और राजन बड़ी इस र पाकार होकर तुम्हारी रक्सा करती है उसके प्रयास से ही गोरपापी एवं निर्दे मलेच्च जीवन से आद दो बैठे हैं राजन स्रामनमास की ये द्वादसी ही तुम्हारी रक्सि का है इसमें इतनी अपार सकती है कि सहसा प्राप्ट्व अभिपत्ती काल में भी तु देना ही क्या है उसके प्रभाव से तो मानव इंद्र लोग तक पहुँच जाता है अध्या फोटी सेवन समाप्त कल की द्वादसी व्रत दुर्वा साजी कहते हैं मणेप पूरवकति द्वृत्वों की बाती ही बादरपत मास के सुखनपक्स में जो एकाधसी होती है उस तिथि तिथे में कल की व्रत करना चाहिए उसमें विदी पूरवक संकल्पकर विदेवाधि द्यव वगवान श्री हर पुजा करनी चाहिए उसके बाद बुद्द्धिमान पुरुस्त पहले के वसामान पहले के समानी सामने कलस स्थापित कर उस पर वगवान कलकी की सुर्णव निर्मित प्रतीमा स्थापित कर उसके उपर एक स्वच्छ वस्त्र लबेट कर चंदन और फुस्प से उस प्रतीमा को अलंकृत करे उस प्रादक्काल उसे किसी सास्त्र के ज्याता ब्रह्मन को दान कर पर दे मुनिवर इस प्रकार ये उरत करने पर जो फल प्राप्त होता है उसे सुनो बहुत पहले कासिपूरी के विसाल नमक एक पराकर्मी राजा थे बाद में उसके गोत्र के विक्तियों ने ही उसके राज्य को चीन लिया अव्य गंदमादन परवत के पवित्र बदरी वन में बदरी वन के छत्र में चलेगे और तप करने लगे इसी समय किसी दिन स्री नर नारेन नामक पुराण एवं परमप्रसिद्ध रुशी वहां पदारे उन दोनों देवताओं ने जिने संपुन देवगण नमसकार करते हैं और जिनके आगे किसी की सक्तिक काम नहीं देती उस समय राजा विसाल को देखा और मन में विचार किया कि ये राजा बहुत पहले से यहां आये हैं और परवम प्रमात्मा विश्टु का निरंतर ध्यान कर रहे हैं तो नर नारायन ने प्रसंदों कर उन निश्पाब नरेश आगे इससे कहा राजेंदर हम लोग तुमारी कल्यान कामन से वर देने आये है तुम रम से कोई वर मांग लाओ रजा विशाल ने कहा आप दोनों कौन है ये मैं नहीं जानता फिर किसके सामने वर पाने की प्रात्ना करूँ मैं जिसकी आरदा करता हूं मेरी उन्हीं से वर प्रापति की आरदिक इच्छा है राजा के इस प्रकार कहने पर नर नराहिण ने उससे पूछा राजन तुम किसकी आराधना करते हो अथ्वा कौन सा वर पाने की तुम्हें इच्छा है हम लोग जानना चाहते हैं तुम इसे बताओ ऐसा पूछने पर राजा विसाल बोले मै भगवान विष्णु के आराधना करता हूँ और फिर वे चुपचाप बैठ गए तब नाराएन ने पुना उससे कहा राजन उनी देवता उनी देवेश्वर की गुरुपा से हम तुम्हें वर देने की इसलिए आये हैं तुम वर मांगो तुम्हारे मन में क्या भिलासा है उसमें राजय के पास नर्णाराएन दोनों वगवा नर और नाराएन दोनों महभाग विराजमान थे उन्हें से नर ने कहा ये बगवा नाराएन है अक्षिल जगत को मार्ग दिखाना उनका ब्रधान काम है संसर की सुस्टिक करने में निपून है ये निपून ये प्रभो मेरे साथ तबस्या करने के विचार से इस वद्री वन में आ गये हैं मत्स्या कस्यप वरा नुर्शी वामन और पर्श्राम इन सब रूपों से पुर्व समय में इसका उतार हो चुका है इनकी सक्ति अपरिम्म ही हैं फिर ये भी फिर ये ही महाराज दसरत के घर राजा राम हु प्रुथवी का पारदूर कर दुखी सुखी किया था कभी पापियों से भैवित होकर नर्समू ने उसकी तुदि की थी उस अउसर पर उन्होंने नर्से रूप से अवतार लिया था बलिक और मोहने के निमित वामंद दाक्षत्रियों के आज से राज्य वापस करने के अत्र पंडित जने इनकी उपासना करते हैं यदि पुत्र प्राप्ति की कामना हो तो दिमान पुरुष इसके बालकृष्ण रूप की उपासना करें रूप की किच्छा करने वाला उसके बुद्धा उतार की तथा सत्रु का असल्हार करने चाहने वाला कलकी उतार की उपा दिव राजा इस उरत को संपन करने में संलगन भी हो गए कल्यान स्वरुप वी चक्रवती राजा हुए उनि राजा विशाल से जंबंद रखने के कारण ये बदरिवन विशाल नाम से प्रसिध्य हुआ वे नरेश इस जन्म में नरेश इस जन्म में सुख पुरुवक राज् पदमनाब द्वादासी वड़त दुर्वासाजी कहते हैं पुरूवकथित द्वादासी वरत की भाती आस्ट्विन माज के जुकलपक्स में ये व्रत भी है उस तिथी में पद्मनाब भगवान की अर्चना करने की विदी है ओम पद्मनाबाय नमा ओम पद्मयोनिय नमा ओम सर्वदेवाय नमा ओम पुन्रिक अक्साई नमाओं अव्याई नमाओं प्रभवाई नमाओं इन मंत्रों को बढ़कर क्रमस भगवान पद्मनाप के दोनों चर्णों कटिबाग रदे उदर आथेवं सेरी की पुजा करनी चाहिए फिर सुदर्सनाए नमाओं कोमा कोमोद्ये नमाओं आधि कहकर वगवान के आयुदों की पुजा करनी चाहिए इसमें भी पुरुवर्वत का सामने कलस रखना चाहिए उस पर वगवान पद्मनाप की सुर्णमाई प्रतिमा अस्तापित करें चंदन पुस्पादी से उसकी अंगों की पुजा करनी चाहिए राद बीच जाने पर प्रतिमा ब्रामनों को दे दे महामते इस प्रकार रद करने से जो पुण्य प्राप्त होता है वो बताता हूँ सुनो सत्य यूग की बात है बद्रास्प नाम से विख्या देख सक्ति साला राजा थी जिनके नाम पर बद्रास्प वर्स प्रसिद्ध हुआ है एक बार कभी अगस्त मुनी उसके घर आये और कहने लगे राजन मैं साथ रातों तक तुमारे घर पर निवास करना चाहता हूँ राजा बद्रास्प ने सिर जुका कर मुनी को प्रणाम किया और कहा मुनी वर आप अवस्य निवास करें राजा बद्रास्प कि सुंद्री घरानी का नाम कांति मती था उसका तेज ऐसा था मनू बारा हूँ सुर्य एक साथ व्रकास फैल रहे हो इसी प्रकार राजा की 500 सुंद्रिया भी थी जिनका उरत सैयमित था सुंदर स्वभावाली वे साथ सोते दास्टी की बाती प्रति दिन कार्या में सल्नग्न रहती थी क्रांती मती को ही राजा की पटरानी होने का स्वभाग्य प्राप्त था एक बार उस रूप और तेज से संपन कल्यानी कांती मती पर अगस्त मुनिकी द्रस्ती पड़ी साथ ही उसके बयसे कार्य में तत पर रहने वाले उस सुंदरी सोतों को भी उनी ने देखा राजा बद्राश्व तो राणी क्रांती मती के रसन मुक्को प्रतिक्षन देखता ही रहता था ऐसी परम सुंदरी राणी को देखने के कुछ समय बाद अगस्त जी आनन्द में विहल होकर बोले राजन आप धन्य है धन्य है इसी परकार दूसरे दिन राणी को देखकर अगस्त मुनिकी ने कहा रहे ये तो सारा विश्व वन्जित रह गया वन्चितर ये तो सारा विश्व वन्चितर हगया फिर तीसरे दिन उस राणी को देखकर यो कहने लगे हो ये मुर्ख गोविंद वगवान को भी नहीं जानते जिन्होंने केवल एक दिन की प्रसनता से इस राजा को सब कुछ प्रदान किया था चोथे दिन अगस्त मुनी ने अपने दोनों आतों को उपर उटा कर फिर कहा जगत प्रहु आपको साधुवाद धन्यवाद है श्त्रिया धन्यवाद है ब्रह्मन ख्षत्रियो और वेश्य तुम्हे पुना पुना धन्यवाद है बद्रास्वत तुम्हे धन्यवाद है ये ए अगस्त तुम भी धन्य हो प्रला देवा महावरती दुरू तुम भी सभी धन्य हो इस प्रकार उच्चस्वर से कहे कर अगस्त मुनी राजा बद्रास्व के सामने नाचने लगे फिर तो ऐसे कारिय में सल्लंगना अगस्त मुनी को देखकर रानी सइथ उस नरेश ने मुनी से पूछा ब्रह्मन आपके इस अर्ष का क्या कारण है आप क्यों इस प्रकार नुत्य कर रहे हैं मुनी वर अगस्त ने कहा राजन बड़े आश्चरी की बात है तुम कितने अज्यानी हो साथ ही तुमारा अनुगमन करने वाले ये मंत्री पुरवाईत और अनुजीवी भी मुर्की है जो मेरी इस बात समझ नहीं पाते इस प्रकार अगस्त मुनी के कहने पर राजा बद्रास्व ने आज्जोड़ कर कहा राजन ब्रह्मन आपके मुक से उच्चारित पहले को हम कभी हम नहीं समझ पा रहे हैं अता महभाग यदि आप अनुग्रख करना चाहते हो तो मुझे बताने की प्रुपा करे अगस्त जी बोले राजन पुर्वजन्म में इरानी किसी नगर में हरिदत नामक एक वैश्य के घर में दासी का काम करती थी उस समय भी तुम ही उसी के पती थे हरिदत के ही यहां तुम भी सेवा वुरुत्ती से एक करमचारी का काम करते थे एक समय की बात है आस्वी नमास क कि इस क्लपक्स की द्वादसी का उरत नियम पुरवक करने के लिए ये वेश्य तत्पर हुआ स्वेम भगवान विष्टु के मंदिर में जागर पुष्प यवं धुप आदिसे उस प्रभु की पुजा की तुम दोनों स्त्रीयवं पुरुष उस वेश्य की सुरक्षा के लिए साथ थे पुजनो पुजनो प्रांता वह वेश्य तो अपने घर लोट आया महा मते दीपक बुज न जाये इसलिए तुम दोनों को वहीं रहने की अग्या दे दी उस वेश्य के चले जाने पर तुम दोनों दीपक को वलिबाती जला कर वहीं बैठे रहे तुम लोग पूरी एक रात जब तक सबेरा ना हुआ तब तक वहां से नहीं अटे कुछ दिनों के बाद आयू समाप्त हो जाने के कारण तुम दोनों स्त्रीपुरूशों की मृत्य हो गई उस पुन्य के ब्रभाव से रजा प्रियवरत के गर तुमारा जन्म हुआ और तुमारी वह पत्नी जो ये उस जन्म में वाईश्य के यहां दासी का काम करती थी वह रानी होई है वह दिपक दूसरे का था पगवाल विष्णु के मंदिर में केवल उसे प्रजवलित रखने का काम तुमारा था ये ये किसी का ये ये उसी का ऐसा फल है फिर तो अपने द्रव्य से स्रियरी के सामने दिपक प्रजवलित करें उसका जो पुन्य है उसकी संक्या तो की ही नहीं जा सकती इससे मैंने यहां राजन आप दन्य है आप दन्य है सत्य युग में पुरे वर्स तक प्रेता युग में आधे वर्स तक द्वापर में तीन महीनों तक भक्ति पुरोक स्रीयरी के बुजा करने से विद्वान पुरुष जो फल प्राप्त करते हैं कलियोग में उतना फला केवल नमो नारायर कहकर प्राप्त किया जा सकता है इसमें कोई संसय नहीं है इसलिए मेरे मुक्त से निकल गया यह सारा जगत वंचित हो गया है मैंने केवल भक्ति की बात कहीं है वगवान विष्णु के सन्मुक दूसरे के जलाए दिपवक को प्रजबलित कर देने मात्र से ऐसा फल प्राप्त हुआ है अब जो मैंने मुर्खा होने की बात कहीं इसका अभिप्राय प्रेप इतना है कि वगवान के मंदिर में दिपदान करने के महत्व को ये लोग नहीं जानते मैंने ब्रामनों और राध्या को दन्यवाद इसलिए दिया है कि जो अनेक प्रकार की यग्यद्वारा बक्ती के साथ उस विधी से श्रियरी की उपासना करते हैं वे दन्यवाद के पात्र होते हैं मुझे उन प्रभू के अत्रिक इस जगत में अन्य कुछ भी नहीं दिखता आता मैंने अपने को इस दन्य कहा इस त्री को थे था तुमें दन्य बतलाने का कारण यह है कि एक वेश्य के गर सेविका थी और तुम भी सेवा का ही कार्य करते थे स्वामी के चले जाने पर तुम लोगों ने वगवान के मंदिर में दिपक को प्रजवलित रखा था यह स्त्री और इससे बढ़कर तुम दन्यवाद के पात्र हो प्रलात के सरीरस में आसुर वाओ के बीजिक्स थे फिर भी पराम्मा पुरुष परमात्मा को छोड़ कर उनकी द्रस्टी में अन्य को ही सत्ता न थी अता मैंने उन्हें दन्य कहा हैं दुरू का जिन्मर राजा के गर में हुआ था बच्पन में वे वन में चले गे और वहां भगवान विश्णु की अराजना कर से रुप से उपदेश देने की प्राथना की थी अता मुनि ने कहां राजना अब कार्तिक की पुर्णिम का परवा आ रहा है मैं पुषकर क्षित्र जा रहा हूं यो कहकर वे चल पड़े पुषकर जाते समय ही वे राजा बद्रास्व के महल पर रुके थे और ओन मुनिवर पर ने राजा को वहीं द्वादरसी वृत करने का उपदेश दीया था चलते समय मुनि राजा को पुत्र प्राप्ति का अश्रिवाद दे गए राजा बद्रास्त होने भी भगवान पद्वनाप की द्वादरसी का वृत किया सफ़ फलता वे पुत्र पुत्रों और सुट् बनोकर अंतमे भगवान परद्मनाप के दाम को प्राप्त हुए अध्या 49 समप्त।